तो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। तो दोस्तों रेलवे भर्ती दो हज़ार अठारह के रिगार्डिंग आपके लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। जी हाँ दोस्तों, सो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आपको पल पल की अपडेट दे रहा हूँ, जितनी भी जानकारी हमारे पास आ रही है वही जानकारी हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर आप तक शेयर कर रहे हैं। उसी तरह से आपको भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना है ताकि उन तक ये जानकारी पहुंच सके और उनको भी इसका लाभ मिल सके। जी हाँ दोस्तों, और उनसे कोई भी मिस्टेक ना हो सके। दोस्तों अभी तक आप चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो नीचे आपको एक लाल बटन दिखाई देगा, वहाँ पर क्लिक कीजिए, बगल के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली सभी अपडेट सभी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच सके। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों जो अप्लाई करने की ऑनलाइन साइट है आर आर बी की, जहाँ पर आप अप्लाई करते हो ए एल पी टेक्नीशियन या ग्रुप डी के लिए, दोस्तों उस पर लोड बढ़ता जा रहा है। या दोस्तों जो गति है कैंडिडेट की आवेदन करने की वो बढ़ चुकी है और इसी के चलते जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो हैंग हो रही है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आपको जल्दी से जल्दी आवेदन करना है। जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया उसके हिसाब से हम बात करेंगे, उसके अनुसार हम बात करेंगे। उसके पहले आपको वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है इसके बारे में बताना है। एर्नाकुलम, देहरादून, मैसूर, नागपुर, इसमें से एक ऑप्शन आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख कर भेज देना है और बन जाना है स्मार्ट व्यक्ति। या दोस्तों जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है जिसमें डेट बताई गई है इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह और उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो बहुत सारे हमारे भाई हमसे जो जुड़े government jobs solution फैमिली से, उनके मन में डाउट है, उनके मन में शंका है कि जो ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट है इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह, तो हम इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह तक आवेदन कर सकते हैं। ये बात तो सही है दोस्तों, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको साफ साफ क्लियर कर देता हूँ। दोस्तों आपको किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े, किसी भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े, इसलिए government jobs solution एक ऐसा चैनल जो आपके लिए सदैव आपके हित में जारी रहता है और आपके लिए समय समय पर अपडेट लेकर आता है। दोस्तों जो ऑनलाइन ऑफिशियल वेबसाइट है जो आवेदन करने की वो हैंग हो रही है और ज़्यादा उस पर लोड बढ़ता जा रहा है। आपको जल्दी से जल्दी आवेदन करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको राह नहीं देखने की इकतीस मार्च तक हम आवेदन करेंगे लास्ट लास्ट में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि ग्रुप डी की जो भर्ती है बासठ हज़ार नौ सौ सात पदों के लिए, इसमें आवेदन करने की लास्ट डेट है इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह। लेकिन दोस्तों आपको जो S B I bank चालान के माध्यम से अगर आप फीस जमा करते हो तो सत्ताईस मार्च दो हज़ार अठारह शाम के तीन बजे तक का समय दिया गया है। और अगर आप पोस्ट ऑफिस चालान के माध्यम से आवेदन जमा करते हो तो अट्ठाईस मार्च दो हज़ार अठारह तक का समय दिया गया है। तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है कि आपको छब्बीस तारीख के पहले ही आवेदन करना है। या दोस्तों आपके पास अगर डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड भी है और अगर आप इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह तक भी आवेदन कर सकते हो तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि आप पच्चीस तारीख के अंडर अंडर में आवेदन कर लीजिए, क्योंकि बाद में आपको दिक्कत हो सकती है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों जैसा कि ए एल पी का भी जो नोटिफिकेशन है उसमें जो आवेदन करने की लास्ट डेट है इकतीस मार्च दो हज़ार अठारह, लेकिन दोस्तों इसमें आवेदन करने की जो ऑनलाइन आवेदन फीस जमा करने की लास्ट डेट है तीस मार्च दो हज़ार अठारह। तो दोस्तों आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको पच्चीस तारीख तक आपको आवेदन करना है, ये नहीं सोचना है कि हम इकतीस तारीख तक आवेदन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर S B I bank चालान की आवेदन फीस जमा करने की जो अंतिम तिथि दी गई है अट्ठाईस मार्च दो हज़ार अठारह तीन बजे तक, और पोस्ट ऑफिस चालान के माध्यम से अगर आप आवेदन करते हो, फीस जमा करते हो तो सत्ताईस मार्च दो हज़ार अठारह। तो दोस्तों आप जल्दी से आवेदन कर लीजिएगा। हमारी रिक्वेस्ट है हमसे जो जितने भी स्टूडेंट, जितने भी हमारे भाई हमसे जुड़े हैं government job solution family से, जी हाँ दोस्तों, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल सकता है और उनकी दुआ से आपकी लाइफ बन सकती है। तो दोस्तों अभी तक आपके मन में जो भी सवाल चल रहे हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं आपके सवालों के जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों अभी तक आप चैनल के साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाओ ताकि आने वाली सभी अपडेट, सभी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।